csc यानी common service center यानी जन सेवा केंद्र, एक ऐसा पोर्टल जहां आपको हजारों services milti है और ये services आप public को प्रोवाइड करके अच्छी अर्निंग्स कर सकते हैं। csc portal पर तो आपको बहुत सारी services milti ही है, इसके अलावा आप अलग से भी services ले सकते हैं, जैसे कि csc के थ्रू आप आईआरसीटीसी की एजेंट आईडी ले सकते हैं, csc के थ्रू आप आधार सेंटर खोल सकते हैं, csc के थ्रू आप voter ID card printing service ले सकते हैं, csc के थ्रू आप ट्रिपल सी जो कि एक सरकारी कोर्स है उसका सेंटर ले सकते हैं, जिसमें आप कंप्यूटर कोर्स अपने यहाँ से करा सकते हैं। इसके अलावा csc के थ्रू आप बेसिक कंप्यूटर कोर्स भी करा सकते हैं। csc के थ्रू आप स्किल्स के लिए भी रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, जिसमें काफ़ी सारी सरकारी स्कीम्स के थ्रू आप अलग-अलग कोर्सेज चला सकते हैं। csc के थ्रू आप बैंक की मिनी ब्रांच भी ओपन कर सकते हैं। इसके अलावा csc के थ्रू आप और भी बहुत सारी services ले सकते हैं। कम जानकारी होने की वजह से ज़्यादातर लोगों को पता ही नहीं होता कि वो अपने csc सेंटर से क्या-क्या कर सकते हैं। इसलिए आने वाले कुछ वीडियोस में मैं आपको csc की कंप्लीट जानकारी दूंगा कि आप एक csc सेंटर से क्या-क्या कर सकते हैं। सो आज के इस video में मैं आपको डिटेल्स में csc portal दिखाने वाला हूं कि इसका पोर्टल कैसा होता है और वहां पर आपको क्या-क्या फीचर्स दिए गए हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। csc digital seva portal access करने के लिए आपको हमेशा मोजिला फायरफॉक्स ब्राउज़र ही यूज़ करना चाहिए, क्योंकि सिक्योरिटी में ये गूगल क्रोम से बेटर है। digital seva में लॉगिन करने के लिए आप टाइप करेंगे digital seva dot C S C dot G O V dot in. आपके सामने digital seva portal आ जाएगा। यहाँ आप लॉगिन पर क्लिक करेंगे। आपको अपनी CSC आईडी और पासवर्ड डालकर साइन इन पर क्लिक करना है, तो आप यहाँ अपने पोर्टल में लॉगिन हो जाएंगे। अगर आप चाहें तो इसका लाइट वर्जन भी यूज़ कर सकते हैं अगर आपका इंटरनेट स्लो है। तो ये है csc digital seva portal. यहाँ से आप csc की हज़ारों services को एक्सेस कर सकते हैं और अपने कस्टमर्स को प्रोवाइड कर सकते हैं। लेकिन उससे पहले आप इस पोर्टल के बारे में थोड़ा जान लीजिए। यहाँ पर एडवाइस दी गई है मोजिला फायरफॉक्स ब्राउज़र यूज़ करने की। ऊपर राइट साइड में एक ब्रैकेट दिया गया है, इस पर आप क्लिक करके इसको फुल स्क्रीन में कन्वर्ट कर सकते हैं। अगर आपको फुल स्क्रीन से एग्जिट करना है, निकलना है, तो आपको अपने कीबोर्ड से एस्केप बटन प्रेस करना होगा। आप फुल स्क्रीन से एग्जिट हो जाएंगे। रिफ्रेश बटन पर क्लिक करके आप अपने पोर्टल को रिफ्रेश कर सकते हैं, जिससे जो भी लेटेस्ट services और नोटिफिकेशंस है वो आपके सामने आ जाएगी। लॉक आइकन पर क्लिक करके आप यहां से लॉग आउट कर सकते हैं। राइट साइड में थ्री लाइन दी गई है, इस पर क्लिक करके आप टोगल साइड बार को ओपन कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर आइकन्स शो हो रही है। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि आइकन के साथ नाम भी शो हो तो आप यहाँ थ्री लाइन पर क्लिक करेंगे, आपके सामने पूरा मेन्यू शो हो जाएगा।
साथ में एक सर्च आइकन दिया गया है, इस पर क्लिक करके आप csc की कोई भी सर्विस यहाँ से सर्च कर सकते हैं। डैशबोर्ड में ऊपर कैटेगरीज दी गई है, जैसे कि travel, fee payment, education, finance, health, e store services. तो आप यहाँ किसी भी सर्विस को बाय कैटेगरी एक्सेस कर सकते हैं, जैसे कि फाइनेंस से रिलेटेड अगर आपको services देखनी है तो आप फाइनेंस पर क्लिक करेंगे, आपको यहाँ पर loan payments, FASTag, banking, credit report, electronic toll और लोन सभी services मिल जाएगी फाइनेंस से रिलेटेड। नीचे यहाँ पर कुछ शॉर्टकट्स दिए गए हैं, जैसे कि आप सिबिल स्कोर चेक कर सकते हैं, U I D A I pack service दी गई है, स्किल सर्विस दी गई है, इस पर आप क्लिक करके स्किल्स के लिए रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, जिसमें आप अपनी शॉप पर प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना 2.0, स्किल ट्रेनिंग ऑफ दिव्यांगजन, self paid CSC skill courses provide कर सकते हैं अपनी शॉप पर। इसके लिए आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा, जिस पर कंप्लीट video आएगा। csc की जो भी न्यू services आती है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं, जैसे कि लोन, फास्टैग, एलपीजी गैस और डीटीएच नई services ऐड की गई है। नीचे रिसेंटली एडेड services आप देख सकते हैं। csc portal में जो रिसेंटली services ऐड की गई है वो यहाँ पर आती है, जैसे कि लेबर रजिस्ट्रेशन किया जा सकता है csc portal से। जो फीचर्ड यानी पॉपुलर services है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। इसके अलावा जो भी आप ट्रांजैक्शंस करते हैं तो रिसेंट ट्रांजैक्शंस आप यहाँ पर देख सकते हैं, जैसे कि आपने किसी का birth certificate बनाया, किसी का इनकम सर्टिफिकेट बनाया, या आपने किसी का वोटर आईडी कार्ड प्रिंट करके दिया, तो ये सारे ट्रांजैक्शंस आपको यहाँ पर रिसेंट ट्रांजैक्शंस में शो होते हैं। राइट साइड में आपको इंपॉर्टेंट का एक ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशंस और गाइडलाइंस है वो आपको दिखाई जाती है, जैसे कि सिस्टम सिक्योरिटी गाइडलाइंस है, इस पर क्लिक करके आप इनको रीड कर सकते हैं। बीबीपीएस services आप यहाँ से रजिस्टर कर सकते हैं, जिसमें आप किसी भी तरह का bill pay या रिचार्ज कर सकते हैं। मानधन स्कीम के लिए आप यहाँ से रजिस्टर कर सकते हैं। अपने pan card को आपको वैलिडेट करना होगा, जो कि आप यहाँ से कर सकते हैं। टॉपअप नोटिफिकेशंस आपको यहाँ देखने को मिलेगी और यहाँ पर एक नोटिफिकेशन दिया गया है कि आपको डीजी मेल के थ्रू बल्क एसएमएस सेंड नहीं करने हैं। यहाँ पर नोटिफिकेशन दी गई है कि आपको जेन्युइन और लाइसेंस्ड एंटीवायरस अपने सिस्टम में इंस्टॉल करना है। इसके बाद यहाँ पर है services, इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने csc की सभी services आ जाएगी। ऊपर कैटेगरीज दी गई है, आप कैटेगरी वाइज भी services को देख सकते हैं और लेफ्ट साइड में आपको सब कैटेगरीज भी मिल जाएगी और लोकेशन भी आपको मिल जाएगी। आप बाई लोकेशन भी services देख सकते हैं। जैसे कि अगर आपको बिहार स्टेट से रिलेटेड services देखनी है तो आप बिहार पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने बिहार से रिलेटेड services आ जाएगी। यहाँ पर csc की सभी services दी गई है, जैसे कि आप प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के लिए रजिस्टर कर सकते हैं, आधार पैक कोड आप यहाँ से जनरेट कर सकते हैं, श्री विश्वकर्मा स्किल यूनिवर्सिटी का एडमिशन फॉर्म आप फिल कर सकते हैं। अटल पेंशन योजना के लिए अगर कोई रजिस्ट्रेशन कराने आता है तो आप यहाँ से कर सकते हैं अटल पेंशन योजना। आयुष्मान भारत स्कीम के लिए यहाँ से रजिस्टर कर सकते हैं। अगर आपको बैंक मित्रा चाहिए, मतलब कि आपको मिनी ब्रांच ओपन करनी है, तो आप यहाँ से रजिस्टर कर सकते हैं। बेसिक कंप्यूटर कोर्स अगर आपको प्रोवाइड करना है तो आप यहाँ से उसके लिए रजिस्टर कर सकते हैं। बिहार इलेक्शन कार्ड अगर आपको प्रिंट करना है तो यहाँ से आप उसके लिए रजिस्टर कर सकते हैं। बिहार लेबर रजिस्ट्रेशन अगर आपको करना है तो यहाँ से कर सकते हैं। बिहार राज्य फसल सहायता योजना के लिए आप यहाँ से रजिस्टर कर सकते हैं। अगर आपको बर्थ या डेथ सर्टिफिकेट बनाना है तो आप यहाँ से बना सकते हैं। बिल पे यहाँ से कर सकते हैं। बस टिकट यहाँ से बुक करेंगे। और इसके अलावा CSC academy learning management system है, इसके लिए आप रजिस्टर कर सकते हैं। आप नीचे तक स्क्रॉल करते रहेंगे, आपके सामने सारी services आती रहेगी। आप एक एक करके इन services को देख सकते हैं। अगर आपको कोई सर्विस फाइंड करनी है, जैसे कि फॉर एग्जांपल आपके पास कोई कस्टमर आता है जिसे kisan credit card रजिस्टर कराना है, तो यहाँ पर देखिए सर्च आइकन दिया गया है, इसमें आप लिखेंगे क्रेडिट कार्ड, तो आपके सामने आ जाएगा kisan credit card registration. आप यहाँ क्लिक करेंगे, एक न्यू टैब ओपन हो जाएगी। अप्लाई न्यू केसीसी एक ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर आप क्लिक करेंगे और अपनी CSC आईडी और पासवर्ड डालकर साइन इन पर क्लिक करेंगे। ऑथराइज करने के लिए पूछेगा, आप यस कर दीजिए, आप केसीसी पैनल में लॉगिन हो जाएंगे। यहां से आप एक नया किसान कार्ड अप्लाई कर सकते हैं, अप्लाई न्यू केसीसी। आप यहां कस्टमर का आधार कार्ड नंबर डालकर सबमिट करेंगे, आपके सामने फॉर्म आ जाएगा, उसको फिल करके आप सबमिट कर देंगे। तो इस तरीके से services के लिए अप्लाई किया जाता है, जिस पर एक एक करके वीडियो आता रहेगा। इसके बाद है वॉलेट। वॉलेट में आपको summary, EMI bill payment, add money, balance transfer, revoke balance और रिचार्ज हिस्ट्री के ऑप्शन मिलते हैं। समरी पर क्लिक करके आप अपने वॉलेट की समरी देख सकते हैं, जैसे कि आपके वॉलेट में कितना बैलेंस है, कितने ऑपरेटर्स आपने अपनी CSC आईडी में बनाए हुए हैं। आप CSC आईडी में ऑपरेटर्स बना सकते हैं, जैसे कि अगर आपने एक बड़ी shop open की है और वहां पर आप कुछ स्टाफ रखते हैं जो CSC portal को एक्सेस करना चाहते हैं, तो आप यहाँ ऐसे ऑपरेटर उनको ऐड कर सकते हैं। तो जितने भी ऑपरेटर्स आप ऐड करेंगे वो यहाँ पर शो होंगे और यहाँ पर एलोकेटेड बैलेंस शो होगा। अगर आप चाहें तो यहीं से add money to your wallet पर क्लिक करके मनी अपने वॉलेट में ऐड कर सकते हैं। CSC में किसी भी सर्विस के लिए जब आप अप्लाई करते हैं तो उसमें बैलेंस कट होता है आपके वॉलेट से। तो किसी भी सर्विस के लिए अप्लाई करने से पहले आपको वॉलेट में बैलेंस ऐड करना ज़रूरी होता है। ईएमआई एंड बिल पेमेंट्स पर क्लिक करके आप जो भी ईएमआई या बिल पे कर रहे हैं उसकी लिस्ट देख सकते हैं।
ऐड मनी पर क्लिक करके आप अपने वॉलेट में मनी ऐड कर सकते हैं डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड या इंटरनेट बैंकिंग से। बैलेंस ट्रांसफ़र पर क्लिक करके आप किसी दूसरे ऑपरेटर को बैलेंस ट्रांसफ़र कर सकते हैं अपने इस वॉलेट से, जो भी ऑपरेटर्स आपने ऐड किए हुए हैं। और रिवॉक बैलेंस पर क्लिक करके आप किसी ऑपरेटर के वॉलेट से बैलेंस को वापस ले सकते हैं। इसके अलावा रिचार्ज हिस्ट्री पर क्लिक करके आप रिचार्ज की हिस्ट्री यहाँ पर देख सकते हैं कि आपने अपने वॉलेट को कितनी बार कितने बैलेंस से रिचार्ज किया है। इसके बाद है पासबुक। पासबुक में आपको वॉलेट लेजर मिल जाएगा, इसमें आप सभी ट्रांजैक्शंस देख सकते हैं। जितना भी आपको रिफंड मिलता है वो आप रिफंड में देख सकते हैं, जो कैशबैक मिलता है वो आप कैशबैक में देख सकते हैं। ऑपरेटर का लेजर आप यहाँ पर देख सकते हैं, जैसे कि अगर आपने csc में कोई ऑपरेटर बनाया हुआ है तो आप उसका पूरा लेजर देख सकते हैं। फंड ट्रांसफर कर सकते हैं आप किसी ऑपरेटर के वॉलेट में यहाँ से, और फंड को आप रिवॉक कर सकते हैं फंड रिवॉक पर क्लिक करके। इसके बाद है यहाँ पर ऑर्डर्स, इसमें आप ऑर्डर्स हिस्ट्री देख सकते हैं। जैसे कि आप csc में कुछ ऑर्डर करते हैं तो ऑर्डर हिस्ट्री में देख सकते हैं, और ऑपरेटर कोई ऑर्डर करता है तो वो आप ऑपरेटर ऑर्डर में देख सकते हैं। इसके बाद है अकाउंट। अकाउंट में माई प्रोफाइल पर क्लिक करके आप अपना पूरा प्रोफाइल देख सकते हैं, जिसमें आपकी पूरी पर्सनल डिटेल्स होगी। ऑपरेटर्स पर क्लिक करके आप अपने सभी ऑपरेटर्स को यहाँ देख सकते हैं। अगर आपको कोई ऑपरेटर ऐड करना है तो आप यहाँ ऐड ऑपरेटर पर क्लिक करेंगे। ऑपरेटर का Aadhaar card number, full name, date of birth, gender, email ID, mobile number डालेंगे और सबमिट पर क्लिक कर देंगे। ऑपरेटर ऐड हो जाएगा। इससे वो भी इस पैनल को एक्सेस कर सकेगा। इसके बाद यहाँ पर है सपोर्ट, इसमें आप टिकट पर क्लिक करेंगे। अगर आपको पोर्टल से रिलेटेड, service से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम आती है तो आप यहाँ क्रिएट टिकट पर क्लिक करेंगे। आप चूज कर लेंगे आपकी प्रॉब्लम कैसी है, csc प्रोडक्ट और service से रिलेटेड है तो आप पहला ऑप्शन चूज करेंगे, सब्जेक्ट डालेंगे, पूरी प्रॉब्लम यहाँ पर टाइप करके सबमिट कर देंगे तो आपकी पूरी हेल्प की जाएगी यहाँ पर टिकट के द्वारा। तो ये है आपका csc digital seva portal, जिसको आप अच्छी तरीके से अब तक समझ गए होंगे। अब इसमें services को कैसे यूज़ किया जाता है इस पर मैं एक एक करके video बनाऊंगा ताकि आपके लिए समझना इजी रहे, क्योंकि अगर एक बार में ही सारी services के बारे में बता दिया जाए तो आप कंफ्यूज हो जाएंगे और आप सही तरीके से समझ नहीं पाएंगे। तो csc के थ्रू जो दूसरी services ली जाती है, जैसे कि आईआरसीटीसी एजेंट बना जाता है, आधार सेंटर लिया जाता है और ट्रिपल सी कोर्स सेंटर लिया जाता है, स्किल सेंटर लिया जाता है और मिनी ब्रांच ली जाती है। ये सारी चीज़ें मैं आपको एक एक करके दिखाऊंगा।